नमस्कार, उड़ान आईएएस अकादमी के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सुधीर वर्मा और इस वीडियो के अंतर्गत हम देखेंगे राष्ट्रीय तथा छत्तीसगढ़ समसामयिकी से जुड़े कुछ ऐसे महत्वपूर्ण तथ्य जो आपके एग्जाम में आने की संभावना है। तो आइए आज का वीडियो प्रारंभ करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, शिक्षा के अधिकार के तहत निजी स्कूलों में कितने प्रतिशत सीटों पर कमजोर तबके के बच्चों को प्रवेश दिया जाता है? ठीक, आपको ये क्वेश्चन बनाने के पहले ये जो शिक्षा का अधिकार है इसके बारे में थोड़ा सा जान लेना चाहिए। ठीक, भारतीय संविधान में शिक्षा को एक मौलिक अधिकार के रूप में वर्ष 2002 में छियासीवें संविधान संशोधन के माध्यम से शामिल किया गया था। ठीक है, छियासीवें संविधान संशोधन में बोला गया कि ये जो शिक्षा है वो बच्चों का एक मौलिक अधिकार है। ठीक, और इसको भारतीय संविधान के 21 क में शामिल किया गया। ठीक, इसके बाद वर्ष 2009 में एक एक्ट बनाया गया जिसके द्वारा जो 6 से 14 वर्ष के बच्चे हैं, ठीक है, 6 से 14 साल के जो बच्चे हैं इनके लिए मुफ्त, ठीक है, या बोल सकते हो मुक्त और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है। ठीक है, ये दो शब्द जो हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा। ठीक है, इसको हो सकता है आपको पूछ दे ऐसा कि इसको बदल दे शब्द, निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा। इसका प्रावधान जो है वर्ष 2009 में राइट टू एजुकेशन यानी कि जो शिक्षा का अधिकार है, राइट टू एजुकेशन, ठीक है, इसके अंतर्गत किया गया है। ठीक, जिसके अंतर्गत जो निजी स्कूल है वहां पर की कुछ सीटें आरक्षित की जाती हैं उन 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए जो कि कमजोर तबकों से आते हैं। ठीक है, जो बहुत कम आय वाले परिवारों से आते हैं उनके लिए निजी स्कूलों की सीट जो है रिजर्व की जाती है। प्रश्न में आपको पूछ रहा है कि निजी स्कूलों में कितने प्रतिशत सीट जो है वो आरक्षित किए जाते हैं उन कमजोर तबकों से आने वाले बच्चों के लिए। ऑप्शन है आपके पास 15 प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत, पैंतीस प्रतिशत या 50 प्रतिशत। तो आइए जानने का प्रयास करते हैं इसको। चलिए, यहां पर आप देख पा रहे हैं 25 जून 2021 की प्रविष्टि तिथि है। लिखा क्या है, शिक्षा का अधिकार पालक पोर्टल में कर सकते हैं आवेदन। ठीक है, यानी कि शिक्षा के अधिकार के अंतर्गत जो आवेदन है वो प्रक्रिया प्रारंभ हो चुकी है। ठीक, इस पेज के जब आप सेकंड पैराग्राफ में पहुंचते हैं यहां, तब यहां पर आपको लिखा हुआ मिलता है आपके प्रश्न का उत्तर। क्या लिखा है, उल्लेखनीय है कि शिक्षा के अधिकार के तहत निजी स्कूलों में 25% सीटों पर कमजोर तबके के बच्चों को प्रवेश दिया जाता है। तो यहां से आपके प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, 25% सीटें जो है निजी स्कूलों की रिजर्व किया जाता है किनके लिए, ऐसे बच्चे जो कि आर्थिक रूप से कमजोर है। ठीक, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
चलिए अगला प्रश्न है, वजन त्योहार का संबंध किससे है? ऑप्शन है आपके पास धान खरीदी से, सुपोषण अभियान से, मक्का खरीदी से या कंपोस्ट खाद वितरण से। तो आइए जानने का प्रयास करते हैं कि ये जो वजन त्योहार है वो क्या है। तो चलिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं 25 जून 2021 की प्रविष्टि तिथि है। लिखा क्या है? मुख्यमंत्री सुपोषण मिशन के अंतर्गत महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा वजन त्योहार का आयोजन संपूर्ण छत्तीसगढ़ में 7 से 16 जुलाई 2021 तक किया जाएगा। तो यहाँ से आपके प्रश्न का उत्तर मिल जाता है कि ये जो वजन त्योहार है इसका संबंध किससे है? मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान से। ठीक, तो यहाँ से आपके प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगला प्रश्न है, एक जिला एक उत्पाद कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? ऑप्शन है आपके पास उद्यानिकी फसलों के उत्पादन को प्रोत्साहित करने से, वर्मी कंपोस्ट के उत्पादन को बढ़ावा देने से, या छत्तीसगढ़ी शिल्प बाजार को प्रोत्साहित करने से, या सुपोषण से जुड़े घटकों को प्रोत्साहित करने से। ठीक, कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था एक जिला एक उत्पाद कार्यक्रम के बारे में, तो आइए फिर से इसको रिकॉल करते हैं कि ये कार्यक्रम क्या है। चलिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं उद्यानिकी फसलों के प्रोत्साहन के लिए एक जिला एक उत्पाद कार्यक्रम। ठीक है, कल भी मैंने इसको आपको बताया था। इसमें आपको याद क्या रखना है, ठीक, एक तो इसका उद्देश्य याद रखेंगे मेंस पेपर वाले खासकर, ठीक है, जो मुख्य परीक्षा दे रहे हैं वो इसको याद रखेंगे, उद्देश्य याद रखेंगे। इसके अलावा किन किन जिलों को, ठीक है, किन जिलों को कौन सा फसल, कौन सा फसल आवंटित किया गया है, ठीक है, ये यूँ बोल सकते हो कि किस जिले के लिए किस फसल को निर्धारित किया गया है इस एक जिला एक उत्पाद कार्यक्रम के अंतर्गत। ठीक, इसको मैंने कल भी बताया था आपको कि कुल 14 जिले हैं जहाँ पर यह कार्यक्रम चलाया जाएगा और 9 प्रकार की ऐसी फसलें हैं जो इस कार्यक्रम के अंतर्गत शामिल की गई हैं। ठीक, चलिए तो यहाँ से आपके प्रश्न का उत्तर क्या हो जाता है, एक जिला एक उत्पाद कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है, उद्यानिकी फसलों का प्रोत्साहन करना। ठीक है, उद्यानिकी फसलों के उत्पादन को प्रोत्साहित करने से संबंधित है एक जिला एक उत्पाद कार्यक्रम। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगला प्रश्न है, महिला स्व सहायता समूहों को रोजगार से जोड़ने के लिए राज्य के कितने गौठानों में मल्टी एक्टिविटी सेंटर स्थापित किए गए हैं? ठीक, देखिए मल्टी एक्टिविटी सेंटर क्या होता है। मल्टी एक्टिविटी सेंटर वह स्थल होता है जहाँ पर महिलाओं को अलग-अलग क्रियाओं के माध्यम से रोजगार से जोड़ने का प्रयास किया जाता है। ठीक, अभी इसका केंद्र बनाया जा रहा है गौठानों को।
ठीक है, जो गौठान है वहां पर महिलाओं के समूहों को एकत्र किया जाता है और वहां पर रोजगार संबंधी प्रशिक्षण जो है उनको प्रदान किया जाता है। तो आपको प्रश्न में पूछ रहा है कि अभी तक कितने गौठान हैं जिनको मल्टी एक्टिविटी सेंटर के रूप में स्थापित किया जा चुका है। तो आइए जानने का प्रयास करते हैं। चलिए यहां पर देख पा रहे हैं आप 24 जून 2021 की प्रविष्टि तिथि है। लिखा क्या है, सभी गौठानों में पशुओं के लिए हरे चारे का हो प्रबंध, भूपेश बघेल जी का स्टेटमेंट है। ठीक, इस पेज में जब आप ये वाले सेक्शन में पहुंचेंगे जो कि ब्लू कलर से हाईलाइटेड है, यहां पर देखेंगे तो आपको पता चलेगा आपके प्रश्न का उत्तर। लिखा है महिला स्व सहायता समूहों को रोजगार से जोड़ने के लिए 216 गौठानों में मल्टी एक्टिविटी सेंटर स्थापित किए गए हैं। ठीक, अब ये सेक्शन कहां पर उपयोगी होगा? ठीक, देखिए यदि आ, ये तो आपको प्रीलिम्स में डायरेक्ट पूछ सकता है या जो भी आपके अभी वन टाइम एग्जाम हो रहे हैं वहां पर डायरेक्ट आपको प्रश्न पूछ सकता है। इसके अलावा यदि आप मुख्य परीक्षा दे रहे हैं तो वहां पर यदि रोजगार संबंधी प्रयास, ठीक है, राज्य सरकार के द्वारा रोजगार संबंधी जो प्रयास किए जा रहे हैं उस पर यदि लेख लिखने को आया, इसके अलावा यदि आपको यह पूछा गया कि छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा रोजगार के क्षेत्र में क्या प्रयास किए जा रहे हैं, तो वहां पर भी ये आपके काम आ सकता है। ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है, याद रखिएगा। तो कितने गौठानों को मल्टी एक्टिविटी सेंटर के रूप में स्थापित किया गया है, तो याद रखिएगा 216। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगला प्रश्न है, साल बीज संग्रहण के लिए वर्तमान में दर प्रति किलोग्राम कितना निर्धारित है? ठीक है, ऑप्शन है आपके पास बीस रुपए, तीस रुपए, चालीस रुपए, पंद्रह रुपए। ठीक, आपको पता होगा कि साल बीज जो है वो एक मुख्य वनोपज के अंतर्गत आता है हमारे यहाँ। ठीक, तो आइए जानने का प्रयास करते हैं कि इसको कितने दर से खरीदा जाता है। ठीक, चलिए यहां पर देख पा रहे हैं 24 जून 2021 की प्रविष्टि तिथि है। लिखा क्या है, राज्य में साल बीज का संग्रहण जोरों पर, अब तक अठहत्तर हजार क्विंटल से अधिक साल बीज का संग्रहण किया जा चुका है। यानी 24 जून की स्थिति में अठहत्तर हजार क्विंटल साल बीज जो है ये एकत्रित किया जा चुका है, संग्रहित किया जा चुका है। ठीक, यहां पर जब इस पेज को आप पढ़ेंगे, ठीक, तो यहां पर आपको पता चलेगा साल बीज संग्रहण के लिए वर्तमान में बीस रुपए प्रति किलोग्राम दर निर्धारित है। ठीक, यहां पर लिखा हुआ है, तो यहां से आपके प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, साल बीज संग्रहण की दर कितनी है अभी, बीस रुपए प्रति किलोग्राम। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगला प्रश्न है, लंदन डिजाइन प्रदर्शनी के तृतीय संस्करण में इंडिया पैवेलियन लंदन डिजाइन प्रदर्शनी का प्रायोजक राज्य कौन सा है? देखिए ये जो कार्यक्रम है, ये जो प्रदर्शनी कार्यक्रम है वो चलाया जा रहा है समरसेट हाउस लंदन में, ठीक है, यहां पर यह संचालित किया जा रहा है। ठीक है, इसके अंतर्गत अभी हाल फिलहाल में जो छत्तीसगढ़ की वन नीति है उसकी काफी ज्यादा सराहना है की जा रही है। ठीक, और यहीं पर जो इंडिया पेवेलियन लंदन डिजाइन प्रदर्शनी है, ठीक है, ये किस राज्य के द्वारा प्रायोजित किया गया है, ये आपको प्रश्न में पूछ रहा है। तो आइए जानने का प्रयास करते हैं। तो देख रहे हैं यहां पर 24 जून 2021 की प्रविष्टि तिथि है। लिखा क्या है, छत्तीसगढ़ राज्य की वन नीति की गूंज विश्व पटल पर। ठीक है, वहां छत्तीसगढ़ राज्य की जो वन नीति है, जिस प्रकार से अनेक वृक्षारोपण कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, कैंपा योजना चलाई जा रही है, बहुत सारी योजना जो है वो चलाई जा रही है वृक्षारोपण को लेकर। तो इसी से संबंधित जो हमारी वन नीति है उसकी काफी ज्यादा सराहना वहां पर हमको मिल रही है। ठीक, आगे पढ़ेंगे कि विश्व के सबसे बड़े डिजाइन प्रदर्शनी का आयोजन लंदन के समरसेट हाउस में 27 जून तक, ठीक है, 27 जून तक ये प्रदर्शनी चलेगी। इसी में आगे पढ़ेंगे, छत्तीसगढ़ राज्य इंडिया पवेलियन लंदन डिजाइन प्रदर्शनी का प्रायोजक है। ठीक, तो इंडिया पवेलियन लंदन डिजाइन प्रदर्शनी का प्रायोजक कौन है, आपको प्रश्न में यही पूछा है, तो कौन सा राज्य है, छत्तीसगढ़। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगला प्रश्न है, भारत सरकार के कोविन पोर्टल के अनुसार पूरे छत्तीसगढ़ राज्य का कोविड वैक्सीन वेस्टेज प्रतिशत कितना है। ठीक, आपको पता होगा कि अभी हाल फिलहाल में काफी ज्यादा ऐसे न्यूज आए थे जिसके अंतर्गत जो कोविड के वैक्सीन हैं उनके खराब होने की सूचना आई थी। ठीक है, उसके बारे में काफी ज्यादा जानकारी आई थी, काफी ज्यादा लोगों में गुस्सा भी था इस संबंध में। आपको प्रश्न में पूछ रहा है कि अभी छत्तीसगढ़ राज्य में जो कोविड वैक्सीन है, ठीक है, इसका वेस्टेज प्रतिशत कितना है। ऑप्शन है आपके पास एक दशमलव एक प्रतिशत, तीन दशमलव एक प्रतिशत, चार दशमलव एक प्रतिशत या पांच दशमलव एक प्रतिशत। तो आइए जानने का प्रयास करते हैं। चलिए यहां पर देख पा रहे हैं आप, 24 जून की प्रविष्टि तिथि है। लिखा क्या है, राज्य में कोरोना वैक्सीन का वेस्टेज केवल एक दशमलव एक प्रतिशत। ठीक, आगे लिखा है, भारत सरकार के कोविन पोर्टल के अनुसार पूरे छत्तीसगढ़ राज्य का कोविड वैक्सीन वेस्टेज केवल एक दशमलव एक प्रतिशत है। ठीक, तो यहां से आपके प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत हर जिले में न्यूनतम कितनी भूमि में प्रदर्शन वन निर्माण करने का निर्देश दिया गया है। ठीक, ऑप्शन है 10 एकड़, 15 एकड़, 20 एकड़ या 30 एकड़। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। चलिए यहां पर देख पा रहे हैं आप, 25 जून 2021 की प्रविष्टि तिथि है। लिखा क्या है, देखिए, सभी जिला मुख्यालयों के समीप विकसित होंगे प्रदर्शन वन। इसके आगे क्या लिखा है कि मुख्यमंत्री वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना को लेकर सामान्य जन में जबरदस्त उत्साह।
अगला पॉइंट है, मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने हर जिले में कम से कम 10 एकड़ भूमि में प्रदर्शन वन निर्मित करने के दिए निर्देश। ये आपके प्रश्न का उत्तर है। ठीक, इसी में आगे पढ़ेंगे। यहां पर राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना को लेकर लोगों में जबरदस्त उत्साह देखने को मिल रहा है, साथ ही इसको लेकर कुछ जिज्ञासाएं भी हैं। ठीक, इसी में आगे पढ़ेंगे अंतिम लाइन में, तो मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने मुख्य सचिव को सभी जिला मुख्यालयों के आसपास कम से कम 10 एकड़ की शासकीय भूमि चिन्हांकित करने के निर्देश दिए हैं। ठीक, देखिए ये जो प्रदर्शन वन है वो है क्या, देखिए हर जिला का एक जिला मुख्यालय होता है, इस जिला मुख्यालय के आसपास कहीं पर भी, ठीक है, कहीं पर भी 10 एकड़ की जमीन जो है इसको चिन्हांकित किया जाएगा और यहां पर वृक्षारोपण का कार्य जो है वो कराया जाएगा। इससे हमारे वन घनत्व में निश्चित रूप से क्या होगी, वृद्धि होगी। ठीक, तो यहां से आपके प्रश्न का उत्तर मिलता है। कितने एकड़ भाई, 10 एकड़। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगला प्रश्न है, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 कब लागू किया गया? ऑप्शन है आपके पास नवंबर 2005, अक्टूबर 2006, अक्टूबर 2007 या नवंबर 2008। तो आइए जानने का प्रयास करते हैं कि ये जो अधिनियम है वो कब लागू किया गया है। चलिए, तो यहां पर आप देख पा रहे हैं ये भारत का वो राजपत्र है जिसके माध्यम से घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 लागू किया गया था। ठीक, यहां पर जब आप अधिसूचना में देखेंगे, ठीक, क्या लिखा है, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण विधेयक 2005 की धारा एक को उपधारा तीन के द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए केंद्रीय सरकार इसके द्वारा अक्टूबर 2006 के 26वें दिन को ऐसी तारीख नियत करती है जिससे उक्त अधिनियम प्रवृत्त होगा। यानी कि 26 अक्टूबर 2006 वह तारीख है जिस दिन से ये अधिनियम जो है वो क्या होगा, लागू माना जाएगा। ठीक, तो कब हुआ है भाई, 26 अक्टूबर 2006। ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर होगा। ठीक, यहां पर आपको डेट देता तो क्या होता, यहां 26 तारीख दिया होता। ठीक, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगला प्रश्न है, समेकित बाल विकास सेवा योजना कब प्रारंभ किया गया? ठीक है, इसको हम लोग आईसीडीएस भी बोलते हैं। ठीक है, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस। ठीक, इसके अंतर्गत क्या किया जाता है, जो आंगनबाड़ी होते हैं, आंगनबाड़ी के माध्यम से पोषण, शिक्षा, ठीक है, जो छोटे बच्चे हैं उनके पोषण, शिक्षा और अन्य बीमारियों से बचाव जैसी जो कार्यक्रम है वो संचालित किए जाते हैं। ठीक, इसका मुख्य उद्देश्य होता है जो बच्चे हैं उनका सर्वांगीण विकास करना। ठीक, आपको प्रश्न में पूछ रहा है कि ये योजना जो है वो लागू कब हुई है, ठीक है, कब प्रारंभ की गई है। ऑप्शन है 2 अक्टूबर दो हजार, उन्नीस सौ अस्सी, 2 अक्टूबर 1975, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ पंचानवे या 2 अक्टूबर उन्नीस सौ पचासी। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। यहां पर आप देख पा रहे हैं समेकित बाल विकास सेवा योजना आईसीडीएस, ठीक, इसको पढ़ेंगे आप। भारत सरकार द्वारा कुपोषण, शिशु मृत्यु दर, मातृ मृत्यु दर के स्तर में कमी लाने, बच्चों में मानसिक बौद्धिक विकास की नींव डालने एवं उचित सामुदायिक शिक्षा के माध्यम से बच्चों के सामान्य स्वास्थ्य, पोषण तथा विकास संबंधी आवश्यकताओं की देखभाल में माताओं की क्षमता निर्माण के महत्वाकांक्षी उद्देश्यों के साथ आपके प्रश्न का उत्तर 2 अक्टूबर 1975 को समेकित बाल विकास सेवा परियोजना प्रारंभ किया गया है। जो बच्चे मुख्य परीक्षा दे रहे हैं वो इसको अच्छे से तैयार करेंगे। समेकित बाल विकास सेवा के उद्देश्य बहुत इंपॉर्टेंट योजना है ये, क्योंकि इसी के अंतर्गत जो आंगनबाड़ी है उनका संचालन किया जाता है। और आपको पता होगा कि वर्तमान में आंगनबाड़ियों का क्या रोल होता है। बच्चों को कुपोषण से मुक्ति के लिए आपने वजन त्योहार सुना होगा, सुपोषण अभियान सुना होगा, इसके अलावा मधुर गुड़ योजना, बहुत सारी योजनाएं हैं वो यहीं पर संचालित की जाती हैं। ठीक, तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, तो फिलहाल प्रश्न में आते हैं। प्रश्न में आपको इस योजना के प्रारंभ होने की तिथि पूछा है, तो कब प्रारंभ हुआ है ये? 2 अक्टूबर 1975 को। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए, तो अब आते हैं हमारे अगले सेक्शन में, जो है राष्ट्रीय समसामयिकी का सेगमेंट। पहला प्रश्न है, टोक्यो 2020 खेलों की भारतीय ओलंपिक टीम का आधिकारिक थीम सॉन्ग किसके द्वारा लिखा गया है? ठीक, अभी हाल ही में भारतीय ओलंपिक टीम के लिए एक आधिकारिक थीम सॉन्ग बनाया गया है, किसके संबंध में? जो टोक्यो ओलंपिक 2020 होने वाला है। ठीक है, वैसे ये 2021 हो चुका है अब, लेकिन इसको 2020 के नाम से ही जाना जाएगा, क्योंकि पिछले साल होना था लेकिन कोविड के कारण ऐसा संभव नहीं हो पाया था। ठीक, अब प्रयास किया जा रहा है कि इसको जुलाई में प्रारंभ किया जाए। ठीक, तो ये जो थीम सॉन्ग है इसे किसके द्वारा लिखा गया है, ये आपको प्रश्न में पूछ रहा है। ऑप्शन है प्रार्थना गहिलोटे, मोहित चौहान, शंकर महादेवन, ए आर रहमान। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। चलिए, यहां पर देख पा रहे हैं आप 24 जून 2021 प्रविष्टि तिथि। केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री श्री किरण रिजिजू ने टोक्यो 2020 के लिए भारतीय ओलंपिक टीम के आधिकारिक थीम सॉन्ग का शुभारंभ किया। ठीक, इस पेज में जब आप लास्ट में पहुंचेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस गाने को लोकप्रिय पार्श्व गायक मोहित चौहान ने संगीतबद्ध किया है। ठीक है, यानी कि गाया है किसने? मोहित चौहान जी ने। और यह गीत जो है उनकी पत्नी प्रार्थना गहिलोटे ने लिखा है। ठीक, तो यहां से आपके प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। लिखा किसने? प्रार्थना गहिलोटे ने। गाया किसने? मोहित चौहान जी ने। ठीक, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए, अगला प्रश्न है डीआरडीओ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? ठीक, डीआरडीओ आपको पता होगा, defence research and development organisation. आपके पास ऑप्शन में है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी, Doctor K Sivan, doctor R Raghavachari या डॉक्टर एन के विजयन। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ठीक, ये है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी, जो है अभी वर्तमान में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, जिसको हम बोलते हैं defence research and development organisation, इसके कौन है? चेयरमैन है। ठीक, इसके चेयरमैन कौन है? डॉक्टर जी सतीश रेड्डी जी। ठीक, तो यहाँ से आपके प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगला प्रश्न है, भारत का प्रथम स्वदेशी विमान वाहक पोत आईएसी के निर्माण किसके द्वारा किया जा रहा है? ठीक है, इसका निर्माण जो है किसके द्वारा किया जा रहा है? ऑप्शन है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा या सीडीएसी, ठीक है, जिसको हम सीडैक बोलते हैं, ऐसा सीडैक पुणे के द्वारा, या विशाखापत्तनम शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा, या कांडला शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा। तो आइए जानने का प्रयास करते हैं इसको। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं 25 जून की प्रविष्टि तिथि है। लिखा क्या है, रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने कोच्चि में प्रथम स्वदेशी विमान वाहक पोत के निर्माण कार्य के प्रगति की समीक्षा की। तो किसके द्वारा किया जा रहा है निर्माण? यहाँ पर देखेंगे आप, यहाँ पर भी लिखा है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा। ठीक, तो आपके प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा यहाँ? ऑप्शन नंबर ए, भारत का प्रथम स्वदेशी विमान वाहक पोत किसके द्वारा निर्मित किया जा रहा है? कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगला प्रश्न है, नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतरराष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? ठीक, यहाँ पर दिवस दो बार लिखा गया है, इसको आप सुधार लेंगे। कब मनाया जाता है तो आइए जानते हैं इसके बारे में। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं 26 जून 2021 की प्रविष्टि तिथि है। ठीक, प्रधानमंत्री जी का एक ट्वीट है जिसमें क्या लिखा है, on international day against drug abuse and illicit trafficking I laud all those working at the grassroots to eliminate the menace of drugs from our society. ठीक, तो यहाँ से आपका ये चीज तो क्लियर हो जाता है कि ये जो अंतरराष्ट्रीय दिवस है किसके खिलाफ, देखिए नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतरराष्ट्रीय दिवस। ठीक, ये कब मनाया जाता है? 26 जून को। ठीक, कंफ्यूजन यहाँ पर दो चीजों में हो सकता है, इसलिए मैंने सोचा कि ये दोनों चीजें आपको बताता चलूं। ये जो दिवस है नशीली दवाओं से जुड़ा हुआ, ठीक, ये मनाया जाता है 26 जून को। लेकिन अगर आपको प्रश्न में पूछे कि जन औषधि दिवस कब मनाया जाता है, तो याद रखिए 7 मार्च को जन औषधि दिवस जो है ये मनाया जाता है। ठीक, ये भारत में मनाया जाता है, जबकि ये विश्व स्तरीय दिवस है भाई। ठीक है, होता है ना ऐसा।
ये विश्व स्तरीय दिवस है 26 जून, जबकि जनौषधि दिवस जो है वो 7 मार्च को मनाया जाता है राष्ट्रीय जनौषधि दिवस के रूप में। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगला प्रश्न है, पुस्तक योग सचित्र के लेखक कौन है? ऑप्शन है धर्मवीर सिंह महीदा, मेनका कुर्दिश, याकूब कुरैशी, कर्मवीर सिंह शर्मा। तो आइए जानने का प्रयास करते हैं कि ये जो पुस्तक है योग सचित्र, इसको किन्होंने लिखा है। चलिए यहां पर देख पा रहे हैं आप क्या लिखा है, प्रकाशन प्रभाग ने प्रसिद्ध योग विशेषज्ञ धर्मवीर सिंह महीदा की पुस्तक योग सचित्र का संशोधित संस्करण प्रकाशित किया। ठीक, ये उस बुक का कवर पेज है, यहां पर आप देख पा रहे हैं नाम धर्मवीर सिंह महीदा। ठीक, तो योग सचित्र पुस्तक के लेखक कौन है? Dharmveer Singh Mahida. Option number A आपका सही हो जाएगा। आपके लिए एक होमवर्क यह है कि आप जब इतिहास पढ़ते हैं तो वहां पर बिल्कुल छह दर्शन जो है, जिसको हम भारतीय संस्कृति में षड दर्शन कहते हैं, ठीक है, इन षड दर्शनों के नाम और इसके साथ योग जो है, ठीक है, योग दिवस अभी हाल ही में मनाया गया है, ये जो योग है इसके प्रणेता ऋषि के नाम आप हमको कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ठीक, षड दर्शन में षड दर्शन के नाम बताएंगे और योग दर्शन जो है इसके प्रणेता कौन है ये आप हमको कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो ये थे आज के समसामयिक श्रृंखला के अंतर्गत छत्तीसगढ़ तथा राष्ट्रीय समसामयिकी से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। आशा करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, यूट्यूब पर कमेंट करें और इसी प्रकार ज्ञानवर्धक वीडियोस प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली कक्षा में, तब तक के लिए धन्यवाद।